हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। मैं आशा करता हूं आप सब लोग ठीक होंगे और पढ़ाई टाइम से कर रहे होंगे। मैं आपका एजुकेटर दोस्त एंड भाई रिंकू शाक्या आ गया हूं economics का एक नया टॉपिक लेकर जिसका नाम है Rural Development। हाँ जी, जैसे कि नाम से ही पता लग रहा है, रूरल यानी कि विलेज एरिया, उसकी डेवलपमेंट के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। इंडिपेंडेंस से पहले से ही हम सब जानते हैं कि हमारी most of the population rural area में रहती है। अबाउट थ्री फोर्थ पॉपुलेशन जो हमारे rural areas में रहती है, जिसका अगर परसेंटेज निकालें तो अप्रॉक्स सिक्सटी सेवन परसेंटेज जो है, अगर हम इंडिपेंडेंस के टाइम के डेटा की बात करें तो वो rural areas में ही रहती है। और ज़्यादातर जो काम धंधा भी है वो भी rural areas में एस्टेब्लिश है इंडिपेंडेंस के टाइम से ही। तो जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन एग्रीकल्चर एरिया में रहेगी, rural areas में रहेगी, उतनी ही ज़्यादा उनकी डिपेंडेंट भी एग्रीकल्चर सेक्टर पर ही बढ़ेगी। तो जब इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन हमारे rural areas में रह रही है तो हमारी पॉपुलेशन को डेवलप बनाने के लिए, हमारी जीडीपी को ग्रो करने के लिए, हमारे नेशन को डेवलप नेशन बनाने के लिए हमें फोकस किस पे करना होगा, rural areas में, क्योंकि जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन जिस एरिया में रहेगी उतनी ज़्यादा वहाँ पे चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो आज हम पढ़ने वाले हैं rural areas में क्या कंडीशन थी और क्या-क्या चेंजेस किए गवर्नमेंट ने rural areas को डेवलपमेंट करने के लिए, इंस्टीट्यूशनल क्या-क्या टूल्स रहे rural areas में जो चीज़ें लैक कर रहे थे उनको डेवलप करने के लिए। आज इस चैप्टर इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे। ये चैप्टर बहुत ही फ्रेंडली चैप्टर है, आपने बहुत सारी चीज़ें इनके बारे में पहले सुन रखी हैं और, और नई नॉलेज आज गेन करेंगे। इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन आते हैं आप उसको अच्छे से कर पाएंगे आप ये चैप्टर खत्म करने के बाद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर हमारा Rural Development। चैप्टर का नाम है आपका Rural Development। चलिए पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं। पहले टॉपिक में आ रहा हमारा व्हाट इज Rural Development, हमें पढ़ना है। Rural Development क्या है? Rural Development is a process of improving the standard of life and social economic welfare of the people living in rural area. Definition के थ्रू तो चलेंगे, लेकिन नॉर्मल समझते हैं कि Rural Development का मतलब है कि rural areas के अंदर जितने भी लोग रह रहे हैं उनका जो जीने का स्तर है, जीवन स्तर है, जो चीजें वो यूज कर रहे हैं उनमें अगर हम प्रोग्रेस करते हैं तो उसको बोलेंगे Rural Development। फॉर एग्जाम्पल, पहले गांव एरियाज में क्या होता था कि लोग सिर्फ चूल्हे पे ही खाना वाना पकाते थे, लेकिन जब से गवर्नमेंट की डेवलपमेंट पॉलिसीज आई हैं, सिलेंडर की सब्सिडी पॉलिसीज आई हैं, तो rural areas में भी एलपीजी सिलेंडर पहुंच गया। तो इसको बोलेंगे कि उनका लिविंग स्टैंडर्ड क्या हो रहा है, प्रोग्रेस कर रहा है। तो rural areas में जो भी चीजें प्रोग्रेस कर रही होती हैं उसको बोलते हैं पार्ट ऑफ Rural Development। आप वर्ड टू वर्ड डेफिनेशन से भी देख सकते हैं। Rural Development क्या है? Rural Development एक प्रोसेस है, क्योंकि ये एक बार में नहीं होगा, प्रोग्रेस जो होता है कंटिन्यू प्रोग्रेस होती है। कैसी प्रोग्रेस है? इंप्रूविंग। किस चीज को इंप्रूव करना है हमें?
स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ, गांव में जो लोग रह रहे हैं उनकी लाइफ के स्टैंडर्ड को डेवलप करना है, और सोशल इकोनॉमिक वेलफेयर कि वहाँ पे education फैसिलिटी बढ़ाएं, हेल्थ फैसिलिटी बढ़ाएं, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी बढ़ाएं। ये सारी फैसिलिटी क्या होता है, बेसिक नीड होती है जो कि सोशल वेलफेयर करती हैं। तो इन सारी चीज़ों में अगर हम जैसे कि उनकी स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ को डेवलप करते हैं और अगर इकोनॉमिक वेलफेयर डेवलप करते हैं तो कहेंगे कि क्या हुआ है, Rural Development हुआ है। तो अब Rural Development में जो उनके स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करेंगे या सोशल इकोनॉमिक वेलफेयर हम बढ़ाएंगे तो उसमें क्या क्या काम करेंगे, चलिए देखते हैं। जो हम चैप्टर में पढ़ने वाले Rural Development से रिलेटेड इश्यूज, वो इश्यूज हैं। देखो, पहला इशू है कि हमें क्या करना है, raising agriculture productivity per unit of land. क्योंकि गांव में क्या होता है, बहुत छोटी छोटी ज़मीनें होती हैं जिन पर प्रोडक्शन जो होता है बहुत स्मॉल यूनिट में होता है। तो इसलिए बोल रहे हैं कि पहला जो पॉइंट है हमें जो पढ़ना है स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ बढ़ाने के लिए एग्रीकल्चर और हाँ, कह सकते हैं rural areas में हमें क्या करना है, प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना है कि एक हेक्टेयर पे अगर हम बोले कि ट्वेंटी थाउजेंड टन अगर प्रोड्यूस कर रहे हैं तो हमें इस एक हेक्टेयर को बढ़ाना है, इसको बढ़ा के करना होगा कम से कम थर्टी थाउजेंड टन। तो ये क्या होगा, ये क्या हो रहा है, इम्प्रूवमेंट। क्या हो रही है, इम्प्रूवमेंट। तो इसी को बोलेंगे कि हम क्या कर रहे हैं, Rural Development. तो एक पर यूनिट लैंड पे प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना है। पहले पर यूनिट एक हेक्टेयर पे ट्वेंटी थाउजेंड था, फिर एक हेक्टेयर पे हमने इंप्रूव करा है, किसी भी रीजन से इंप्रूव कर सकते हैं, वो आगे पढ़ेंगे। तो अगर वो बढ़ा के थर्टी थाउजेंड हो जाता है, बोलेंगे पर यूनिट लैंड पे हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ी है। उसके बाद पढ़ना है हमें इम्प्रूविंग agriculture marketing system, क्योंकि एग्रीकल एग्रीकल्चर एरिया में मार्केटिंग सिस्टम की वजह से ही जो स्मॉल फार्मर है उन्हें बहुत सारे प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, उनकी जो प्रोडक्शन है उसका उन्हें सही दाम नहीं मिल पाता है, इसलिए वो बहुत सारे प्रॉब्लम को फेस करते हैं। इस प्रॉब्लम के बारे में भी हमें पढ़ना है। And that ensure remunerative price of the farmer for his produce, कि उसने जो प्रोडक्शन किया उसको उसका सही दाम नहीं मिल पाता, जस्ट because क्योंकि वहाँ पर मार्केटिंग जो है वो सिस्टम अच्छा नहीं है। इसके बारे में भी पढ़ेंगे हम आगे। और फिर हमने पढ़ना है motivate the production of higher value crops, कि कैसे rural areas में हम मोटिवेट करेंगे लोगों को कि वो ऐसी क्रॉप को ग्रो करें जिसकी वैल्यू ज़्यादा है, ना कि स्मॉल, क्योंकि कई अवेयरनेस की वजह से फार्मर को पता ही नहीं होता कि उन्हें कौन सी फसलों को या क्रॉप्स को उगाना चाहिए जिसकी वैल्यू ज़्यादा है। तो इन सब चीज़ के बारे में पढ़ने वाले हैं। मोटिवेट एग्रीकल्चर diversification, क्योंकि जब हमारी sixty seven percentage population agriculture area में, rural areas में ही रह रही है, तो उनको हमें इस पे डिपेंड ना हो से उनको डाइवर्ट करना होगा और अदर ऑक्यूपेशंस के थ्रू। तो हम पढ़ने वाले कि एग्रीकल्चर सेक्टर में फार्मिंग के अलावा और भी क्या ऑक्यूपेशन हो सकते हैं। Diversification of production activity with view of find alternative means, और प्रोडक्शन एक्टिविटी जैसे कि फार्मिंग है, सिर्फ उसके अलावा और भी क्या क्या हो सकता है उस ऑल्टरनेटिव के हम क्या स्टडी करने वाले इसके अंदर, जिसको जिसमें सिर्फ क्रॉप कल्टीवेशन ना हो और भी चीज़ें जैसे हॉर्टिकल्चर हो गया, फिशिंग हो गया, ये सब पढ़ेंगे। और फिर हम इसमें पढ़ने वाले provision of credit facility in the rural area, क्योंकि कई बार जो फार्मर हैं वो पैसों की कमी की वजह से भी फार्मिंग नहीं कर पाते, तो हम ये पढ़ने वाले हैं कि क्रेडिट फैसिलिटी कैसे प्रोवाइड करवाई गई, क्या क्या institutional credit facility, non institutional credit facility क्या क्या है, सब पढ़ेंगे। To reduce the level of poverty in rural area by farm and non farm employment, और क्योंकि rural areas में गरीबी ज़्यादा बढ़ती जा रही है जिस जस्ट बिकॉज ऑफ कि एक पीस ऑफ लैंड पर बहुत सारे लोग डिपेंडेंट होते हैं, तो हम इसमें भी पढ़ने वाले हैं कि कैसे उनको डाइवर्ट करके और नॉन फार्मिंग एक्टिविटी के थ्रू एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड किया जा सकता है। आगे यार आपका topic promotion of organic farming, क्योंकि केमिकल फार्मिंग से क्या हो रहा है कि इतना हेल्दी प्रोडक्ट नहीं निकल के आ रहा है, प्रोडक्ट की क्वांटिटी तो बढ़ रही है लेकिन हेल्दी प्रोडक्ट नहीं निकल रहा है, और कहीं ना कहीं हर हर फार्मर जो है केमिकल और फर्टिलाइजर का यूज़ करने में अफोर्ड उनको अफोर्ड नहीं कर पाते केमिकल्स को, तो वो organic farming कैसे कर सकते हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। उसके बाद पढ़ना है to expand education and health facility in rural area, कि rural areas को सिर्फ फार्मिंग को डेवलप करने से नहीं होगा, उनको पूरी तरह अगर डेवलप करना तो बेसिक नीड के अंदर आपका हेल्थ भी आता है, education भी आता है, इनको भी कैसे डेवलप करेंगे ताकि rural areas की डेवलपमेंट हो। तो चलिए एक एक करके आज हम सारे की पॉइंट को पढ़ेंगे। पहला key point, sources of rural credit in India, कि India के अंदर जो रूरल क्रेडिट, रूरल क्रेडिट का मतलब कि गांव गांव के अंदर लोगों जो है पैसे का जो इंतजाम वो कैसे करते हैं जब उनको ज़रूरत होती है। जो फार्मर होते हैं उनको अगर पैसों की ज़रूरत होती है फार्मिंग के लिए हो गया किसी भी अदर रीजन से, तो वो कैसे उसका इंतजाम करते हैं। तो उसके दो ही सोर्स हैं उनके पास, या तो वो नॉन इंस्टीट्यूशनल रिसोर्स को यूज़ करें या फिर वो इंस्टीट्यूशनल सोर्स को रिसोर्स करें। अब ये नॉन इंस्टीट्यूशनल रिसोर्स क्या है, ऐसे रिसोर्सेज जो अपने रिलेटिव्स से पैसा लेना, किसी जमींदार से पैसा लेना, किसी जान पहचान वाले से पैसा लेना। और इंस्टीट्यूशनल रिसोर्सेज होते हैं जो गवर्नमेंट एस्टेब्लिश करती है, फॉर एग्जांपल बैंक हो गए, कॉर्पोरेटिव बैंक हो गए, ग्रामीण बैंक हो गया, कमर्शियल बैंक हो गए, ये सब क्या होते हैं, इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज होते हैं। तो चलिए इनको एक एक करके पढ़ते हैं। नॉन इंस्टीट्यूशनल रिसोर्सेज आ रहा है पहले। नॉन इंस्टीट्यूशनल के अंदर क्या होता है, आप ये ये इनफॉर्मल सोर्सेज होते हैं, जैसे आपके रिलेटिव हो गए, फ्रेंड्स हो गए, फैमिली हो गई, तो इनके अंदर क्या आता है, it includes money lender, money lender आते हैं जिनको जमींदार कहते हैं हम, ट्रेडर आते हैं व्यापारी जिनको हम अपने प्रोडक्शन बेच रहे हैं उनसे हम पैसा उधार ले लेते हैं, कमीशन एजेंट आते हैं, कमीशन पे पैसा ले सकते हो आप। इनमें कोई पेपर वर्क नहीं होता, ये एक तरीके से इलीगल होते हैं, इनमें लीगली कोई पेपर वर्क नहीं होता है कि आप किसी से किस परसेंटेज पे पैसा ले रहे हो, ये जस्ट इनफॉर्मल होता है। लैंडलॉर्ड हो गया, रिलेटिव एंड फ्रेंड्स, इन सबसे अगर आप पैसा लेते हो तो ये होता है आपका नॉन इंस्टीट्यूशनल रिसोर्स। और इंस्टीट्यूशनल सोर्सेस क्या होते हैं, इंस्टीट्यूशनल सोर्सेस के अंदर आता है आपका cooperative credit society, for example Amul, Mother Dairy etcetera. अब कोऑपरेटिव सोसाइटी कैसे होती है कि जैसे अमूल है, ये क्या करता है, मिल्क कलेक्ट करता है, तो एक स्टेट से करेगा, स्टेट के अंदर क्या है, स्टेट स्टेट पे जो हेड बैठा है वो डिस्ट्रिक्ट जितने उस स्टेट के अंदर उनसे कांटेक्ट करेगा, फिर डिस्ट्रिक्ट वाले विलेज से कांटेक्ट करेंगे ऐसे, और ये विलेज वाले अंदर जितने भी फार्मर हैं इनसे करेंगे, फार्मर ऐसे फार्मर होंगे बहुत सारे। तो ये क्या बन रही है, एक तरीके से सोसाइटी बन रही है, क्योंकि ये लोग यहाँ मिल्क, फार्मर मिल्क भेजेंगे विलेज हेड को, विलेज हेड डिस्ट्रिक्ट को, डिस्ट्रिक्ट स्टेट हेड को, और ये कंपनी को। ये क्या क्रिएट हो रही है, सोसाइटी। तो ये इनके यहाँ काम करते हैं, इसलिए इनसे भी क्या ले सकते हैं, क्रेडिट फैसिलिटी। ये इनको, क्योंकि ऑलरेडी ये इनको सप्लाई दे रहे हैं तो इनके पास गारंटी होती है कि ये अपने अपना इनसे पैसा उधार ले सकते हैं, क्योंकि इनके बदले में इनको सर्विस प्रोवाइड करेंगे, मिल्क प्रोड्यूस, मिल्क सप्लाई करेंगे। तो ये क्या होता है, ये एक तरीके की क्या कॉर्पोरेटिव सोसाइटी होती है, जैसे अमूल हो गया, मदर डेयरी एक्सेट्रा। फिर उसके बाद आता है आपका SBI and other commercial bank. Government ने क्या कर रखा है कि एसबीआई बैंक को भी परमिशन दे रखी है कि वो ग्रामीण लोगों को, rural एरिया को क्रेडिट फैसिलिटी दे, लेकिन जहाँ पे नहीं नहीं पहुँच सकते वहाँ पे कमर्शियल बैंक को अलाउड कर रखा है। कमर्शियल बैंक क्या होते हैं, प्राइवेट भी होते हैं और गवर्नमेंट भी होते हैं। तो ये जो इंस्टीट्यूशन है SBI and other commercial bank, लेकिन इन लोगों में, इन इंस्टीट्यूशन में पेपर वर्क बहुत करना पड़ता है, ये लीगल होते हैं। उसके बाद regional rural bank, regional rural bank बना दिया, जैसे ग्रामीण विकास बैंक बना दिया। तो ये बैंक किसके लिए बनाए गए, ये बनाए गए हैं rural development के लिए। हर अलग अलग रीजन में अलग अलग जगह पे ग्रामीण विकास बैंक एस्टेब्लिश किए गए। उसके बाद आता है आपका नाबार्ड। नाबार्ड की फुल फॉर्म है national bank for agriculture and rural development. ये एक तरीके से क्या है, जैसे आरबीआई है आपका, जो क्या करता है, कमर्शियल बैंक में एडवाइस करता है, निगरानी करता है, ऐसे ये नाबार्ड है जो rural development के लिए जितने भी काम होते हैं, जितने भी बैंक एस्टेब्लिश होते हैं, इंस्टीट्यूशन एस्टेब्लिश होते हैं, उन पे क्या करता है, एडवाइजरी देता है और कंट्रोल करता है। उसके बाद आता है आपके self help group. Self help group क्या होते हैं कि फॉर एग्जांपल दस फार्मर हैं, तो ये ये क्या करते हैं, दस के दस फार्मर क्या करते हैं, thousand thousand rupees monthly save करते हैं। अब दस फार्मर थाउजेंड रुपीज सेव करेंगे तो कितने हो जाएंगे मंथली का, टेन थाउजेंड। ये एक बैंक अकाउंट खोल लेते हैं उनकी सेल्फ हेल्प ग्रुप के नाम से, उसको उसमें सेव करते रहते हैं मंथली। और उन फार्मर से जब किसी भी फार्मर को पैसे की जरूरत पड़ती है तो इसी अकाउंट में से वो बाकी फार्मर की सहमति से पैसे को यूज कर लेते हैं और बहुत ही कम इंटरेस्ट रेट पे इनको ये फैसिलिटी प्रोवाइड हो जाती है। तो क्या कहते हैं, सेल्फ हेल्प करना, आपस में एक ग्रुप बनाना और एक दूसरे की हेल्प करना, और इससे बहुत कम इंटरेस्ट रेट पे मिल जाता है, इसलिए रिटर्न करना भी आसान हो जाता है। ये हो गया आपके इंस्टीट्यूशनल सोर्स। अब आगे पढ़ने वाले हैं हम एग्रीकल्चर मार्केटिंग क्या होती है, क्योंकि मार्केटिंग इशू भी पढ़ा था हमने एग्रीकल्चर डेवलपमेंट के अंदर एक इशू आता है मार्केटिंग। एग्रीकल्चर मार्केटिंग क्या है? The term agriculture marketing includes, देखो उसको सीधे सीधे शब्दों में अगर समझे तो क्रॉप ग्रो होने से, मतलब सोइंग प्रोसेस से लेके कंज्यूमर के हाथ में आने तक जितनी भी एक्टिविटी होती है सारी की सारी एग्रीकल्चर मार्केटिंग कहलाती है। सीड सोइंग से लेके प्रोडक्शन कंज्यूमर के हाथ तक पहुंच हाथ में पहुंचने तक जितनी भी एक्टिविटी है, जिसके अंदर सोइंग आ गई, आपकी क्रॉप कटिंग आ गई, ट्रांसपोर्ट आ गया, ग्रेडिंग आ गया, पैकेजिंग आ गई, सब जब तक कस्टमर तक प्रोडक्ट नहीं पहुंच जाता, जितनी भी एक्टिविटी है सबकी सब किसके अंदर आती हैं, एग्रीकल्चर मार्केटिंग के अंदर। अब डेफिनेशन देख लेते हैं। The term agriculture marketing includes all those activities where are mostly related to gathering, यानी कि प्रोडक्ट इकट्ठे करना, प्रोसेसिंग, ग्रेडिंग, ग्रेड करना प्रोडक्ट की, पैकेजिंग, पैक करना, स्टोरिंग, स्टोर करके रखना, ट्रांसपोर्टेशन, एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना, and selling the agriculture produce. यानी कि गैदरिंग मतलब प्रोडक्शन, प्रोडक्शन को इकट्ठा करना, प्रोसेसिंग में डालना, प्रोसेसिंग में मतलब अब ये आगे जाएगा, ग्रेडिंग होगी इसकी, कौन सा अच्छा है कौन सा खराब है, उसके बाद उसको पैक किया जाएगा, पैक करने के बाद उसको स्टोरेज में भेजा जाएगा, स्टोरेज के बाद जब उसका टाइम आएगा ट्रांसपोर्ट के थ्रू उसको मार्केट में ले जाएगा, मार्केट से वो कंज्यूमर तक पहुंच जाएगा। तो प्रोडक्शन होने से लेके कंज्यूमर के हाथ में आने तक जितनी भी एक्टिविटी होती है वो सारी एक्टिविटी क्या है, वो पार्ट ऑफ एग्रीकल्चर मार्केटिंग। तो agriculture marketing is a process, ये एक क्या है, प्रोसेस है जिसके अंदर सारी एक्टिविटी इंक्लूड है। क्या क्या, gathering, processing, grading, packaging, storing, transporting और सेलिंग। इन सभी एक्टिविटी को मिलाते हैं तो हम बोलते हैं कि हमारी जो प्रोसेस है किसका, एग्रीकल्चर मार्केटिंग का, वो कंप्लीट हुआ है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक में आ रहा है कि डिफेक्ट क्या है भाई एग्रीकल्चर मार्केट के।
क्योंकि इंडिपेंडेंस के टाइम से हम इस एरिया को डेवलप करने में लग रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ कमी रह जाती है। तो क्या है, पहला है इनएडुकेट स्टोरेज फैसिलिटी, क्योंकि जो छोटे छोटे फार्मर हैं उनके पास अपने प्रोडक्शन को रखने के लिए स्पेस नहीं होता। तो पहली जो लैक है मार्केटिंग की क्या है कि इस मार्केट के अंदर जो स्टोरेज फैसिलिटी है वो ज़्यादा नहीं है। दूसरा, inadequate means of transport and communication, transport facility भी कम है। जो छोटे फार्मर हैं वो अपने प्राइवेट ट्रांसपोर्ट करके ले जा नहीं सकते, तो गवर्नमेंट की तरफ से जो फैसिलिटी ट्रांसपोर्ट की अवेलेबल है वो इतनी सफिशिएंट नहीं है, तो लैक ऑफ ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी भी है जिससे कि प्रोडक्शन टाइम से मार्केट तक नहीं पहुंच पाता। और कम्युनिकेशन गैप भी है मार्केट मार्केट में फार्मर का गवर्नमेंट के साथ, इसलिए ही ब्रोकर जो है उनका फायदा उठाते हैं। Malpractice in regulated market, और मैल प्रैक्टिस का मतलब है यहाँ पे जो ब्रोकर है वो क्या करते हैं, धांधलेबाजी करते हैं मार्केट के अंदर। प्राइस कुछ होता है, छोटे छोटे फार्मर को डरा धमका के कि हम इससे ज़्यादा प्राइस नहीं देंगे इससे, और अपना गुट बना लेते हैं एक सारे ब्रोकर कि हम एक एकजुट हो जाते हैं, इस इससे ज़्यादा प्राइस पे किसी से भी हम प्रोडक्शन को खरीदेंगे नहीं, तो मजबूरन उन फार्मर्स को क्या करना पड़ेगा, उसी प्राइस पे हमें अपना प्रोडक्शन सेल करना पड़ेगा जिस पे हम चाहते हैं। तो एक तरीका करप्शन होना। मल्टीप्लिसिटी ऑफ मिडल मैन, और ब्रोकर जो बहुत ज़्यादा है फार्मिंग फार्मर मार्केट के अंदर, एक मिडल मैन नहीं है, एक फार्मर ने एक मिडल मैन को बेचा, उसने उससे खरीद के फिर दूसरे को बेचा, तो इस चक्कर में क्या है, जो प्रोडक्शन की असली वैल्यू फार्मर को नहीं मिल पाती just because of middle man. Lack of proper grading, और अवेयरनेस कम होने की वजह से जो स्मॉल फार्मर है, जो अनएजुकेटेड फार्मर है, उसको अपनी जो प्रोडक्शन है उसकी ग्रेडिंग का पता ही नहीं चलता, क्योंकि एक अवेयरनेस और अनएजुकेटेड होने की वजह से ना वो अपनी फसल की क्वालिटी को जांच पाता है और ना ही उसको मेजर कर पाता है कि उसकी फसल की ग्रेड क्या है। उसके बाद lack of educate lack of adequate institutional finance, और rural areas में फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बहुत कम है, अगर है भी तो उनमें पेपर वर्क इतना ज़्यादा है कि जो अनएजुकेटेड है और जो अवेयर नहीं है क्रेडिट फैसिलिटी को लेकर फार्मर, वो क्या करता है, नॉन इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट फैसिलिटी की तरफ जाता है और वो उनके जंजाल में फंस जाता है, क्योंकि जमींदार जो होते हैं वो लोन तो प्रोवाइड करते हैं लेकिन वो उससे इतना ज़्यादा हाई रेट चार्ज करते हैं इंटरेस्ट का कि वो कभी भी उसके प्रिंसिपल अमाउंट को तो पे नहीं कर पाता, वो इंटरेस्ट पे करते करते ही अपनी जो लैंड उसने गिरवी रखी है, जो कोई भी चीज़ गिरवी रखी है उसने लोन लिया है, उसको वो गवा बैठता है। तो लैक ऑफ क्या है, इंस्टीट्यूशनल फैसिलिटी।
Lack of proper marketing facility, marketing facility proper नहीं है क्योंकि वहाँ पे ब्रोकर्स इतने ज़्यादा हैं और प्राइस कैसे सेट होगा कुछ नहीं पता है, गवर्नमेंट का और पब्लिक का कम्युनिकेशन गैप बहुत ज़्यादा है, इसलिए क्या है कि प्रॉपर मार्केटिंग फैसिलिटी नहीं है। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं कि इसके लिए गवर्नमेंट ने क्या क्या इंप्रूवमेंट किए हैं। Measures adopted by the government to improve marketing system. Government ने क्या क्या किया इसको इंप्रूव करने के लिए? गवर्नमेंट ने रेगुलेटेड मार्केट लगाई है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्राइवेट मार्केट है, गवर्नमेंट ने रेगुलेटेड मार्केट लगाई है जहाँ पे रूल्स रेगुलेशन गवर्नमेंट का कंट्रोल रहेगा। गवर्नमेंट ने नई नई मार्केट्स को क्या किया है, एस्टेब्लिश किया है। Provisions of warehousing facility, government ने जैसे कि स्टोरेज फैसिलिटी के प्रॉब्लम को फेस कर रहे थे तो गवर्नमेंट ने जो मार्केट लगाई है वहाँ पर स्टोर स्टोरेज फैसिलिटी को प्रोवाइड कराया है बहुत ही चीप रेट पे, कि जो स्मॉल फार्मर है जो अपनी प्रोडक्शन को स्टोर नहीं कर सकते तो वो पब्लिक यानी गवर्नमेंट के वेयर हाउस है उनको बहुत चीप रेट पे यूज कर सकते हैं। और गवर्नमेंट ने क्या किया, compulsory use of standard weight for measurement, और गवर्नमेंट ने एक स्टैंडर्ड वेट बना दिया उनके प्रोडक्शन को मेजर करने का। उससे पहले जब मार्केट में इतनी फैसिलिटी नहीं थी तो जो स्मॉल फार्मर है वो अपने प्रोडक्शन को मेजर ही नहीं कर पाता किसी भी यूनिट में, तो गवर्नमेंट ने क्या कर रखा है, मेजरमेंट इक्विपमेंट लगा रखे हैं मार्केट के अंदर ही, जिन्हें मंडियां कहते हैं अगर नॉर्मल लैंग्वेज में, तो उनके अंदर जाके आप अपने प्रोडक्शन का सही मेजरमेंट और सही ग्रेडिंग पता कर सकते हैं। Subsidy subsidised transport, transport facility बहुत ज़्यादा महंगी पड़ती है क्रॉप को फील्ड से लेके मार्केट तक लाने में, जो बहुत खर्चा आता है जिसको एक स्मॉल फार्मर बियर नहीं कर पाता, इसलिए गवर्नमेंट ने ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी भी प्रोवाइड करी जो सब्सिडीड है, यानी कि बहुत कम प्राइस पे है, बहुत चीप रेट पे है। तो बस फार्मर को मार्केट से कांटेक्ट करना होता है, जो मार्केट गवर्नमेंट ने एस्टेब्लिश की है, मंडी एस्टेब्लिश की है, ऑफिसर से कांटेक्ट करते हैं, ऑफिसर्स उनकी फसल को ही सब्सिडीज ट्रांसपोर्ट रेट पे फील्ड से मार्केटिंग मार्केटिंग तक की फैसिलिटी देते हैं। उसके बाद establishment of food corporation of India FCI, central warehousing corporation etcetera by the government to increase the capacity of storing. अब जो जैसे एफ एफ सी आई का इंस्टीट्यूशन है, गवर्नमेंट का इंस्टीट्यूशन है, और सेंट्रल वेयर हाउसिंग भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है, इनके थ्रू वेयर हाउसिंग फैसिलिटी को भी बढ़ाया है, क्योंकि जो एफ सी आई है इनके पास वेयर वेयर हाउसिंग फूड वगैरह को स्टोर करने की फैसिलिटी ज़्यादा है। Provision of minimum support price MSP, कि जैसे कि ब्रोकर फायदा उठाते स्मॉल फार्मर का, उनकी फसल का क्या सही दाम उन्हें नहीं दे रहे थे, वो ब्रोकर्स ने अपना ग्रुप बना लिया था कि सेट कर लिया, हम इससे ज़्यादा रेट एक एक मिनिमम रेट सेट कर लिया, इससे ज़्यादा रेट पे खरीदेंगे ही नहीं, जब कोई भी नहीं खरीदेगा तो मजबूरन किसान को बेचना पड़ेगा। तो इस प्रॉब्लम को ख़त्म करने के लिए गवर्नमेंट ने लाई एमएसपी, जिसको बोलते हैं minimum sale minimum selling sorry minimum support price, जिसको गवर्नमेंट ने बोल दिया कि हम एक प्राइस सेट कर रहे हैं आपकी फसल का, अगर इस प्राइस से कम कोई भी अगर खरीदता ब्रोकर तो आप उसे मत बेचिए, क्योंकि इस मिनिमम प्राइस पे गवर्नमेंट आपकी क्रॉप को खरीदनेगी, आपकी क्रॉप वेस्ट नहीं जाएगी, गवर्नमेंट आपकी क्रॉप को खरीदेगी। तो आपके दिमाग से फियर निकलना चाहिए कि मजबूरन हम कम रेट पे किसी ब्रोकर को बेचें। तो ये एमएसपी आने के बाद जो ब्रोकर है उन्हें अपना जो रेट है या तो एमएसपी के इक्वल रखना होगा, एमएसपी से ऊपर रखना होगा, जिससे कि जो स्मॉल फार्मर है उनका शोषण बचेगा। Dissemination of marketing information, use of IT, और गवर्नमेंट ने आईटी यानी टेक्नोलॉजी का यूज कर कर कम्युनिकेशन गैप को कम किया है, फार्मर से कनेक्ट हो पाए हैं। आपको, आप देखते होंगे आजकल फ़ोन पे ही फार्मर कोई भी इंफॉर्मेशन लेनी होती है तो कोई भी नंबर डायल करके गवर्नमेंट के जो कॉल सेंटर एस्टेब्लिश हैं for development of rural area, वहाँ से कोई भी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं, जिससे कि डेवलपमेंट और गवर्नमेंट और फार्मर के बीच का जो कम्युनिकेशन गैप है वो बहुत कम होता जा रहा है। किसका, किसका यूज़ करके? आईटी का यूज़ करके, यानी कि टेक्नोलॉजी का यूज़ करके। आगे अब हम पढ़ने वाले diversification इन एग्रीकल्चर एक्टिविटी, क्योंकि rural areas में क्या होता है ज़्यादातर लोग सिर्फ एग्रीकल्चर पे ही डिपेंड होते हैं, यानी कि फार्मिंग पे डिपेंड होते हैं सिर्फ। तो अब उसका diversification करना की कोशिश की गवर्नमेंट ने, क्योंकि अगर सभी फार्मिंग करेंगे तो इतने एम्प्लॉयमेंट क्रिएट नहीं हो पाएगा। तो diversification में क्या हुआ, उसको दो एस्पेक्ट में डिवाइड करा। क्या क्या? पहला diversification ऑफ क्रॉप प्रोडक्शन, कि पहले कि आप क्रॉप प्रोडक्शन ही करो, यानी कि एग्रीकल्चर पे ही रहो। It refers to a system of multiple cropping, लेकिन इसको मल्टीपल क्रॉपिंग में लिया है क्योंकि पहले फार्मर क्या होता था, एक पीस ऑफ लैंड पे एक टाइम पे फॉर एग्जांपल वीट ही ग्रो कर रहा है, वो और कोई ग्रो, क्रॉप ग्रो कर ही नहीं रहा। तो उसको गवर्नमेंट ने अवेयर किया कि आप वीट की जो फसल है उसको जल्दी ग्रो करके, पेस्टिसाइड्स केमिकल्स वगैरह का यूज करके जल्दी ग्रो करके उसको कट करके उस पर दोबारा दूसरी कोई वेजिटेबल, वेजिटेबल क्रॉप भी लगा सकते हो, जिससे कि आपकी जो सॉइल है उसको भी नुकसान नहीं पहुंचेगा और आप काफ़ी टाइम तक खाली भी नहीं बैठेंगे। क्योंकि अगर वीट की फसल लगाई है, वो ग्रो हो गई, उसकी कटिंग हो गई, उसके बाद वो काफ़ी टाइम तक खाली बैठे रहते थे। तो आप खाली टाइम में आप वहाँ पे क्या कर सकते हो, वेजिटेबल को भी ग्रो कर सकते हो, जिसको बोलते हैं मल्टीपल क्रॉपिंग। एक ही टाइम पे एक ही लैंड पे कॉन्टिन्यूसली क्रॉप ग्रो करते रहना क्या है, मल्टीपल क्रॉपिंग। या देन मोनोक्रॉपिंग। मोनोक्रॉपिंग क्या होता है, एक टाइम पे एक ही करना, तो एक टाइम पे एक ही फसल को ना करके मल्टीपल क्रॉपिंग करनी चाहिए। इट हैज टू एडवांटेज, इसके दो एडवांटेज है। क्या है दो advantage? It lowers the result of farmer on accounts of monsoon failure. इससे क्या होगा कि जो खतरा बना रहता है फार्मर को कि अगर मौसम खराब हो गया तो उसने जो एक फसल लगाई है वो भी खराब हो जाएगी और उसके पास पैसा कहाँ से आएगा। तो अगर वो एक ही टाइम, एक ही टाइम पे एक फसल अगर कट गई, उसके बाद दूसरी फसल लगा देता है बिना टाइम वेस्ट किए, तो हो सकता है एक फसल खराब हो उसकी, लेकिन दूसरी फसल तो उसके पास है।
या फिर एक ही लैंड पे ऐसा भी हो सकता है कि एक ही लैंड उसके पास अगर लैंड ज़्यादा है तो एक लैंड पे कुछ और लगा सकता है उसी हिस्से में और दूसरे पे कुछ और। अगर एक फसल खराब हुई तो दूसरी फसल का भी वो यूज़ कर सकता है। यानी कि एक ही टाइम पे ये कॉन्टिन्यूसली मल्टीपल क्रॉपिंग ग्रो करते रहना ही फार्मर को क्या देगा, फायदा देगा। किस फायदा कि अगर मानसून खराब हो जाता है तो उसके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन नहीं है, और भी ऑप्शन है। जैसे कि वेजिटेबल फार्मिंग है। वेजिटेबल फार्मिंग क्या है कि अगर बारिश ज़्यादा हो गई तो ऐसा नहीं है कि वेजिटेबल फार्मिंग ख़राब हो जाएगी। आपने मान लो कि आपने कटहल के पेड़ लगा रखे हैं तो बारिश ज़्यादा होने से कटहल का पेड़ ख़राब तो होने नहीं वाला है, लेकिन अगर आपने सिर्फ वीट ही ग्रो कर रखा तो उसकी फसल पानी भरने से बिछ सकती है पूरी की पूरी। It enhances the scope for commercialisation of farming. और इसके बाद से लोगों के अंदर कमर्शलाइजेशन फार्मिंग का भी ऑप्शन दिमाग में आया, क्योंकि लोग पहले क्या करते थे, सबसिस्टेंस फार्मिंग करते थे, जो उनको ज़रूरत होती थी खाने पीने की सिर्फ उसी को ग्रो करते थे। लेकिन जब से गवर्नमेंट ने अवेयर किया उनको चीज़ों को लेकर, तब से वो कमर्शियल फार्मिंग करने लगे, ऐसी क्रॉप ग्रो करने लगे हैं जिनकी वैल्यू ज़्यादा है और उनको हाई प्रोडक्शन रेट पे करते हैं, जितना उन्हें यूज़ करना होता है रखते हैं, बाकी सेल कर देते हैं और उससे जो पैसा आता है उसको यूज़ करते हैं अपने सर्वाइव के लिए। तो कमर्शियल फार्मिंग की तरफ भी बढ़े। उसके बाद दूसरा जो diversification वो क्या है, productivity diversification of productive activity. Productive activity क्या हो सकती है एग्रीकल्चर के अलावा? It implies a shift of labour force from, labour force को शिफ्ट करना है एग्रीकल्चर एरिया से कहाँ पे शिफ्ट करना है, crop farming to non crop. कि क्रॉप में तो लगे ही पड़े हैं, क्रॉप से उनको शिफ्ट करना है नॉन क्रॉप फार्मिंग में, क्योंकि लैंड इतना ज़्यादा नहीं है कि सारे के सारे ही क्रॉप क्रॉप फार्मिंग पे ही डिपेंडेंट रहे, तो उन्हें और एक्टिविटी करनी होगी जिससे कि प्रोडक्टिविटी बढ़ सके। और क्या कर सकते हैं वो non farming activity like animal husbandry, fishers, horticulture etcetera, ये सारे एक्टिविटी कर सकते हैं। चलिए आगे पढ़ते हैं। Non farm area of employment, कि जो फार्मिंग एरिया नहीं है लेकिन rural areas में है और उनसे एम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो सकता है, वो क्या है, एनिमल हस्बेंड्री होगी, जैसे गाय, भैंस, भेड़, बकरी, ये सब पाल लेना, इन इनका दूध बेचना, ठीक है, इन सब कुछ चीज़ों को सेल करके क्या होगा, वो इनकम कमा सकते हैं। फिर आ रहा है फिशर्स, जिन जिनके rural areas में नदी, रिवर, आसपास वाटर फैसिलिटी है, तो वो फिशिंग भी कर सकते हैं, मछलियाँ पाल सकते हैं, क्योंकि मछलियाँ भी बहुत ज़्यादा सेल होती हैं। उसके बाद पोल्ट्री, जिनके पास स्पेस है पोल्ट्री यानी कि मुर्गी पालन, पशुपालन, ये सब कर सकते हैं, क्योंकि एग भी सेल होते हैं, आपको पता है, अगर मुर्गी पालते हैं तो उससे भी इनकम कमा सकते हैं। बी कीपिंग, मधुमक्खियाँ को पालना, शहद इकट्ठा करना, शहद को सेल करना, इससे भी इनकम आ जाएगी। हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चर क्या होता है आपका, फार्मिंग लोग क्या करते हैं, सिर्फ वीट ग्रेन से उगाते रहते हैं, हॉर्टिकल्चर में वेजिटेबल, फ्रूट, फ्लावर ये सब भी उगाते हैं। तो ये करके भी आप क्या कर सकते हो, क्योंकि जो ग्रेन्स वगैरह वो मौसम पे डिपेंडेंट रहते हैं, और जब वो मौसम नहीं होता तो कुछ टाइम तक लैंड खाली रहता है, तो आप हॉर्टिकल्चर को यूज़ करके भी अपना पैसा कमा सकते हैं। बगीचे लगा सकते हैं, बगीचे लगाने के लिए ज़्यादा लैंड की जरूरत नहीं होती, बगीचे में आप फ्लावर्स को उगा सकते हैं, बागान लगा सकते हैं, फ्रूट्स उगा सकते हैं।
Cottage and household industry. Cottage यानी जो छोटे मोटे काम होते हैं जैसे घर में करते हैं, हमने पहले भी एग्जांपल लिया था कि लकड़ी की टोकरियाँ बनाना, तो ये घर में भी बैठ के बनाई जा सकती हैं, जो कि एक नॉन फार्मिंग एक्टिविटी है, लेकिन इनसे इनकम बहुत ज़्यादा क्रिएट होती है। चलिए हमने पढ़ लिया non farm area of employment. इन सभी काम की वजह से क्या क्रिएट होता है? एम्प्लॉयमेंट क्रिएट होता है, जो कि एक नॉन फार्मिंग एक्टिविटी है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब हमने पढ़ना है organic farming क्या होती है। नॉर्मल फार्मिंग के अंदर क्या होता है कि जब हमारे India के अंदर ग्रीन रेवोल्यूशन आया था तो हमने pesticides, fertiliser, H Y V seed ये सब यूज़ करके हमारे क्रॉप को बहुत जल्दी ग्रो करना सीख लिया था। लेकिन organic farming के अंदर कोई भी केमिकल यूज़ नहीं होगा आपका, नो फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर और एच वाई वी सीड्स और पेस्टिसाइड्स, इनमें से कुछ भी यूज नहीं होता। ये सिर्फ नेचुरल रिसोर्सेज के थ्रू फार्मिंग जो की जाती है उन्हें कहते हैं organic farming. जैसे डेफिनेशन बोल रहा है, organic farming is a system of farming in which organic inputs basically include animal measures and compost are used for cultivation. It discourage the use of cultivation, it discourage the use of chemical input. It this method of farming is environmental friendly. बोला organic farming के अंदर क्या होता है कि इसके अंदर ऑर्गेनिक इनपुट यूज किया जाता है। ऑर्गेनिक इनपुट्स कैसे? जो इनपुट्स हमें किससे मिलते हैं बेसिकली एनिमल से। फॉर एग्जांपल एनिमल का जो वेस्ट होता है, जैसे गाय का गोबर हो गया, भैंस का गोबर हो गया, इन सबको क्या करता है डिकम्पोज करके हम खाद बनाते हैं। तो हम केमिकल्स को ना यूज कर उस खाद को यूज करते हैं जो नेचुरल बनी है। तो जो नेचुरल चीजें हम यूज करते हैं उससे जो हम क्रॉप कर, ग्रो करते हैं उसको बोलते हैं organic farming. कोई भी केमिकल यूज नहीं करना, कोई फर्टिलाइजर यूज नहीं करना, और इस तरीके की फार्मिंग को हम क्या बोलते हैं, ये एक एनवायरमेंटल फ्रेंडली फार्मिंग। इससे क्योंकि ना ही सॉइल खराब हो रही है, क्योंकि केमिकल फर्टिलाइजर यूज करने से एक टाइम बाद सॉइल की जो प्रोडक्टिविटी है वो भी खत्म होने लगती है। चलिए organic farming में आगे पढ़ते हैं हम कि एडवांटेज क्या है organic farming के। What is what are the advantage of organic farming. देखो पहला है organic level of soil increase by the use of organic input and sustainable soil fertility. क्योंकि हम जब नेचुरल गाय के गोबर से डिकम्पोज होने के बाद जो खाद बनती है उसको अगर जमीन में डालते हैं और उससे फसल ग्रो करते हैं तो खाद जितनी ज़्यादा सॉइल के अंदर डालते हैं सॉइल की फर्टिलिटी उतनी ज़्यादा बढ़ती जाती है। लेकिन हम जितने ज़्यादा केमिकल यूज़ करते हैं उतनी ज़्यादा फर्टिलिटी खत्म होती चली जाती है। तो उससे क्या होता है सॉइल की जो फर्टिलिटी ये भी बढ़ती है। organic farming से क्या होता है सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज होती है। Organic input provide minerals for the growth of plant. और जो ऑर्गेनिक इनपुट्स होते हैं गाय का गोबर वगैरह ये सब, तो ये क्या करता है, जो हमारी प्रोडक्टिविटी है उसको भी क्या करता है, मिनरल्स प्रोवाइड करता है ज़्यादा। केमिकल्स क्या करते हैं, मिनरल्स को डिकम्पोज करना शुरू करते हैं, लेकिन जो ऑर्गेनिक इनपुट्स होते हैं क्या कहते हैं, मिनरल्स को इंक्रीज करते हैं। Organic inputs are cheap as compare to chemical input, क्योंकि आप खुद देखो गाय का गोबर जैसे खाद बन रही है वो आपको फ्री में प्रोवाइड हो जाएगा अगर आपने एनिमल्स पाल रखे हैं। अगर नहीं भी पाल रखे तो भी इतना कॉस्टली नहीं आएगा जितना कॉस्टली मार्केट के अंदर केमिकल फर्टिलाइजर प्रोवाइड होते हैं। तो organic farming क्या होती है, एक चीपर इनपुट होती है। Organic farming is environment friendly. Environment friendly है क्योंकि केमिकल्स वगैरह डालने से सॉइल की फर्टिलिटी खराब होती है और जितने ज़्यादा केमिकल्स यूज़ करते हैं तो केमिकल्स सॉइल के अंदर जाते हैं, जिससे कि वो वाटर के ग्राउंड वाटर लेवल तक भी पहुंचते हैं धीरे धीरे और वाटर भी जो हमारा ख़राब होना शुरू होता है। तो लेकिन organic farming अगर हम नेचुरल इनपुट्स को यूज़ करते हैं तो वो कितने भी सॉइल के अंदर जाएँ वो ना तो सॉइल ख़राब होती है और ना ही वो वाटर ग्राउंड लेवल तक वो नुकसान पहुँचाते हैं। Inexpensive technology for a small farmer. जो स्मॉल फार्मर होते हैं जो मार्केट से आपके केमिकल्स, फर्टिलाइजर, सीड्स वगैरह नहीं खरीद सकता है क्वालिटी के लिए, उनके लिए बहुत बढ़िया है क्योंकि इनएक्सपेंसिव होती है, क्योंकि जो नेचुरल डिकम्पोज खाद वगैरह है ये इनको खरीदना नहीं पड़ता, खुद ही क्रिएट कर ली जाती है। तो ये क्या है, इनएक्सपेंसिव है जो कि फ़ायदा देती है किसको, स्मॉल फार्मर को। Organic farming based on labour intensive technology. और organic farming में मशीनों का इतना ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता, लेबर फार्मिंग होती है ये, तो लेबर जो हमारे India में बहुत चीप रेट पर अवेलेबल है, तो इसलिए ये फार्मिंग कॉस्टली भी नहीं पड़ती है। We get healthier and tastier food by the use of organic farming. हम जितना ज़्यादा केमिकल्स यूज़ करेंगे फसल को ग्रो करने में तो उस केमिकल का जो इम्पैक्ट है प्रोडक्शन के ऊपर आएगा ही आएगा, लेकिन हम जितनी ज़्यादा ऑर्गेनिक चीज़ों को यूज़ करेंगे उतनी ही ज़्यादा हमारी जो प्रोडक्शन निकल के आएगी हेल्दियर निकल के आएगी और उसका टेस्ट में डिफरेंस होगा। आप कभी डिफरेंस जानना चाहें तो आपके जो घर में जो मार्केट से वेजिटेबल्स आ रहे हैं उनका टेस्ट, और कभी आप अपने गांव जाइए जो डायरेक्ट खेत से तोड़ के फसल सब्जियां बनाई जाती हैं उनके टेस्ट में डिफरेंस आएगा, क्योंकि हमारे घर में जो आ रही हैं वो कमर्शियल फार्मिंग से आ रही हैं जिनके अंदर वो केमिकल फर्टिलाइजर वगैरह यूज़ करते हैं, लेकिन गांव में जो लोग अपने पर्सनल यूज़ के लिए उगाते हैं वो organic farming करते हैं, तो उन वेजिटेबल्स में और हमारे घर में जो वेजिटेबल्स आ रहे हैं उनमें टेस्ट का बहुत डिफरेंस होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं डिसएडवांटेज क्या है। Disadvantages of organic farming. Disadvantage क्या है, initial cost is high. Organic farming करना आसान नहीं है इतना, इनिशियल कॉस्ट जो है इसकी थोड़ी सी ज़्यादा पड़ती है क्योंकि एक आ, इसका जो प्रोडक्शन है बहुत ज़्यादा हाई नहीं होता, क्योंकि आप ऑर्गेनिक इनपुट्स को यूज़ कर रहे हो तो जो स्लोली फसल को ग्रो करते हैं तो वो स्लोली ग्रो होने की वजह से साल में सिर्फ एक ही फसल ग्रो पाती है, वो भी कम लेवल पे, इसलिए जो उसकी कॉस्टिंग पड़ती है वो हमें क्या पड़ती है, बहुत ही ज़्यादा हाई। अगर हम केमिकल फर्टिलाइजर यूज़ करें तो हम एक साल में कम से कम दो से तीन फसल उगाएंगे जिससे रेवेन्यू ज़्यादा आएगा, तो हमें वो इतनी कॉस्टली नहीं पड़ेगी। लेकिन organic farming एक साल में एक ही हो पाती है, जिसकी वजह से हम उसकी, उसकी जो उसकी कॉस्ट हमें क्या पड़ती है, हाई पड़ती है। और Produce is more perishable. और organic farming से जो प्रोडक्ट निकल के आता है वो ज़्यादा टाइम तक भी नहीं चलता, क्योंकि organic farming से निकल के आता है तो ओरिजिनल प्रोडक्ट होता है जिसमें कोई भी केमिकल नहीं होता, कोई फर्टिलाइजर यूज नहीं किया जाता, तो जो ओरिजिनल प्रोडक्ट होता है वो जल्दी से ही खराब हो जाता है, मोर ड्यूरेबल नहीं होता है, मोर ड्यूरेबल नहीं होता। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई भी डाउट इस चैप्टर से अभी भी है तो आप हमारी वेबसाइट www.muft.shiksha पर आस्क माई क्वेश्चन के अंदर जाकर आपके कॉल, आपके कोई भी क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं और वहाँ पे आप क्वेश्चन आंसरिंग राउंड से पॉइंट भी अर्न कर सकते हैं। और आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Telegram और LinkedIn. आप हमारे डोमेन नेम मुफ्त शिक्षा को सर्च कर कर हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। आपकी अगर कोई भी क्वेरी रहती है इस चैप्टर से रिलेटेड तो आप कमेंट करके भी बोल सकते हैं, हम आपके कमेंट्स के थ्रू आपके लिए नई वीडियोस बनाने का प्रयास करेंगे। Till then take care, bye bye. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और फेस्टिवल आ रहे हैं, खुशियाँ फैलाते रहिए।